अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो इस रेड बटन को दबा के साथ बेल आइकोन को दबा दीजिए है विवर्ज मैं हो तर्वीर अमेद ST Home Kitchen Gardening से हम ओनियन के लिव्ज को हार्वेस्ट करेंगे हार्वेस्ट है ओनियन लिव्ज हारवेस्ट ओनियन लिव्ज एट होम किचन गार्डनिंग तो ये वीडियो आप जरूर एंड तक देखिएगा इसमें आपको मैं तरीका भी बताऊंगा ओनियन हमारे बड़े कैसे होते हैं इनका साइज बड़ा कैसे होता है और हमने इनके अंदर फाइटिलाइजर कौन सी डालनी है और अगर आपने किसी दूसरे प्लांट्स की स्पे वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को शेर कीजिएगा तो चले स्टार्ट करते हम ओनियन के लीव को हार्वेस्ट करते हैं तो वीवर्ड ओनियन के लीव को हार्व तो अगर मैं इनको हार्वेस्ट नहीं करता तो ये मेरे जो टुमाटो के प्लावरिंग आ रही है तो इसी तरह ये फ्लावर बनेंगे और बाल में यालो कलर में पढ़के ये खतम हो जाएंगे अगर मैंने इनकी स्पेस को खाली ना किया नीचे से तो ये इसी तरह मेरे टुम प्लांड किया था टोक्रियों के अंदर तो यह फाल तो स्पेस जो खाली थी बीच में वहां पर मैंने ओनियन लगा दिये थे तो अब यह ओनियन को मैं हार्वेस्ट कर लूँगा इससे पहले भी मैंने पार वन में एक ब्रॉकली का प्लांड लगाते हुए उनके दरमयान भी उननियन के लिवा और फिल्वेस्ट कर लिज लोंगा हो इसना ढंको मैंने गामें हैं का अदर नटोए तो अगर आप सब्सस्टी में अगर में आपको तरीका दूसरी दोंकरी के अंदर दूखता कहां है हुए कह चम्हेंट आए रिमूव नहीं करते हैं, जस्त हमें लीव्स चाहिए होते हैं, जैसे ये लीव्स हैं, तो वो भी मैं आपको बताता हूँ कि हमने कौन से लीव्स को हार्वेस्ट करने हैं, तो चलें पहले इनको हम हार्वेस्ट करते हैं, ये रेगे, जैसे ये देखें, इसकी रूर्ट्स भी काफी बढ़ी हैं इनकी, तो इनको मैंने हार्वेस्ट कर लिए हैं, तो ये हमारे मुखतल जगां पर काम आएंगे खाने के लिए, तो इसी तरह ये टोकरियों के अंदर जितरे ओनियों के लीव्ज है इनको मैं हार्वेस्ट कर लेता हूँ तो विवर्ज ये थी हमारी आज की हार्वेस्ट जो मैंने मुकमल तोर पे जिनको हार्वेस्ट किया था तो यह हमारी सारी लीव्ज जिसको हम पूकें भी बॉलते हैं आम्स बांड़े तो अब दूसरे लीव्ज को हम हार्वेस्ट करते हैं जैसे इन टोकरियों के अंदर मैंने ओनियों को जस्ट ग्रो किया हुआ तो यह मैं चाहता हूं कि यह मेरे ओनियों बड़े हो तो साथ- साइस के आपने इनके दर्मियान के अंदर गोडी डालनी है आसा-सा मटी को बुरुबरा करना किसी चीज के साथ ज्यादा नीचे तक नहीं जाना इनकी रूर्स को नहीं काटना है तो इस तरह आप इनको गोडी डाले और गाय का गोबर डाले तो इससे यह होगा कि आपके इनका साइस आसा-सा बढ़ता रहेगा तो अभी यह देखें यह लीव काफी ज्यादा है और गिरे भी हुए है नीचे की तरफ तो इनको हम हार्वेस्ट कैसे करेंगे इन लीव को जैसे हम किसी भी एक प्लांट को ले लेते हैं यह इसके लीव है यह देखें तो यह देखे आपने यूँ काट लेना है इसको यह किसी सीजर के साथ आपने इनको लीव को काटना है तो जैसे यह मैंने लीव को काट लिया है तो इसी तरह जैसे हमने इस प्लांट से इस लीव को काटा था जैसे विवर्ज हमने इस प्लांट से इस लीव को काटा था इसी तरह यह यह बड़ा और लीव है ये वहला तो इसको भी काट लेंगे तो ये जो दर्मियान में लीव्ज इनके रह जाएंगे ये वले लीव्ज इन लीव्ज को आपने नहीं काट ला इन्हीं लीव्ज की मदद से आपका नीचे से जो और्णियन है वो बड़ा होता है उसका साइज तरह यालो होकर गिरना शुरू हो जाएंगे और यह खतम हो जाएंगे और ना आपके इस्तमाल में यह आ नहीं सकते तो इसलिए यह जो नीचे की तरफ इसके लीव्ज होंगे उनको जस्ट आपने हार्वेस्ट करना है तो और ज्यादा हार्वेस्ट आप लीव्ज नहीं करने यह टीन लिव्स को मैं हार्वेस्ट लोंका यह तो इस तरह इन लिव्स को सेफ कर बताऊंगो जैसे यह इतने ज्यादा मैंने harvest कर ली हैं leaves तो इनको हम safe कैसे करेंगे अगर safe नहीं करेंगे तो ये इस तरह जाया हो जाएंगे तो इनको safe करने का मैं आपको तरीका भी इसके बाद जो वीडियो है आएगी उसमें बता दूँगा तो वीवर्स हम मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ नेक्स इंफरमेशन के साथ तक तक के लिए अलाहाफिज बाई बाई